इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं क्लास एट के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर थ्री को, जिसका नाम है Ruling the countryside, यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, यानी जो ब्रिटिशर्स थे, उनका रूल किस तरीके से था देहाती इलाकों पर, यानी देहाती इलाकों पर उनके रूल का क्या प्रभाव पड़ा, किसानों पर क्या प्रभाव पड़ा, या फिर आर्टिसंस यानी कि जो बुनकर थे, जो कलाकार थे, उन पर क्या प्रभाव पड़ा। तो देखिए चैप्टर नंबर टू तक हमने ये तो पढ़ लिया कि जो ब्रिटिशर्स थे उनका कंट्रोल किस तरीके से हुआ पूरे बंगाल पर और आसपास के छोटे-छोटे रीजन्स पर। लेकिन अब हम आगे बढ़ने वाले हैं और अब हम देखने वाले हैं कि जब ब्रिटिशर्स का कंट्रोल हो गया तो उनका रूल कैसा था, वो किस तरीके से रूल कर रहे थे और कि उनके रूल का क्या प्रभाव पड़ रहा था लोगों के जीवन पर, और जो देहाती इलाकों के जो लोग थे यानी जो किसान थे या फिर दूसरे तरीके के जो देहाती लोग थे उन पर क्या प्रभाव पड़ रहा था, वो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो टॉपिक आ जाता है इस चैप्टर में वो है the company becomes the दीवान, यानी जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी जो कि यहाँ पर ट्रेडिंग करने आई थी इंडिया में, वो दीवान बन जाती है, उसके पास दीवान के पावर्स आ जाते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले समझना ये जरूरी है कि आखिर ये दीवान होता क्या है और दीवान बनने का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर नीचे इसको एक्सप्लेन किया गया है कि देखिए दीवान अगर ईस्ट इंडिया कंपनी बन गई तो उसके बाद कंपनी के पास ये पावर आ गया कि वो अपने कंट्रोल में जितना भी इलाका है उसके उस पूरे इलाके को एडमिनिस्ट्रेटर कर सकते हैं, यानी वहाँ पर एक तरीके से रूल कर सकती है और वहाँ के जो रेवेन्यू रिसोर्सेज हैं यानी टैक्स के जो रिसोर्सेज हैं उसको मैनेज कर सकती है। वो एक तरीके से देख सकती है कि कितना टैक्स लेना है, किससे टैक्स लेना है और किस तरीके से किस तरीके से टैक्स को बढ़ाना है। तो ये पावर होता है दीवान का, यानी एक तरीके से पैसे से रिलेटेड जितना भी पावर है वो दीवान के पास होता है। समझ लीजिए कि वो एक फाइनेंस मिनिस्टर होता है इस तरीके से। तो इसके टेक्स्ट को देखें यानी इस टॉपिक के टेक्स्ट को देखें तो 12 अगस्त 1765 को जो मुगल एम्परर थे उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल का दीवान घोषित कर दिया। और ये जो इवेंट हुआ था ये काफ़ी छोटा इवेंट था, लेकिन इसको काफ़ी बड़ा दिखाने की कोशिश की गई है ब्रिटिशर्स द्वारा। जैसा कि आप ऊपर इमेज में देख सकते हैं कि ये पूरा इमेज देखने से लगता है कि काफ़ी बड़ा इवेंट था, लेकिन ऐसा नहीं था। तो देखिए ये जो इवेंट था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था ब्रिटिशर्स के लिए, और इस इमेज को देखने से हमें यही पता चलता है, क्योंकि इस इमेज को देखेंगे तो इस पूरे इवेंट को ग्लोरीफाई किया गया है ब्रिटिशर्स के पावर के रूप में कि ब्रिटिशर्स ने कितना बड़ा अचीवमेंट किया है और ब्रिटिशर्स अपने पॉलिसी में कितने सक्सेसफुल हुए हैं। तो ये एक तरीके से बताता है कि जो ब्रिटिशर्स थे वो इस इवेंट को कितना इंपॉर्टेंट समझते थे, कितना इंपॉर्टेंट वो देखते थे।
इसके बाद देखिए आगे बढ़ें तो आगे हम यहाँ पर देखते हैं कि over the years the company also learn that it had to move with some caution. Being an alien power it needed to pacify those who in past had ruled the countryside and enjoyed authority and prestige. देखिए यहाँ पर आगे जब कंपनी रूल करने लगी, कंपनी के हाथ में जब दीवानी का पावर आ गया, तो उसने एक चीज़ को ध्यान में रखा कि उसको सोच समझकर रूल करना है, सोच समझकर पावर को डिस्ट्रीब्यूट करना है या फिर पावर को एसर्ट करना है। क्योंकि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो इंडियन पावर नहीं थी, वो इंडियन रूलर नहीं थी, वो बाहर से आई हुई एक कंपनी थी, एक, अ, रूलर थी जिसको यहाँ पर रूल करना था। और उसको हमेशा ये ध्यान में रखना था कि जो इंडिया में पहले से रूल कर रहे हैं, यानी जो छोटे-छोटे ज़मींदार हैं या फिर छोटे-छोटे जो रूलर्स हैं, उनको हमेशा एक अपने साइड रखना है, उनको एक तरीके से हर्ट नहीं करना है या फिर उनको अपने विरोध में खड़ा नहीं होने देना है। और उनका जो एक तरीके से प्रेस्टीज है या फिर अथॉरिटी है अपने इलाके में, उसको भी बरकरार रखना है ताकि जो छोटे-छोटे जो रूलर्स हैं वो हमारे साथ बने रहें, हमसे फाइट ना करें। और इसके साथ ही those who had held local power had to be controlled but they could not be entirely eliminated. यानी कि जो छोटे इलाके में जो रूलर्स थे, जो एक गांव में रूल कर रहे हैं या फिर जो एक बहुत ही छोटे जिला इतना, अ, इलाके पर रूल कर रहे हैं, उनको आपको किसी तरीके से कंट्रोल करना होगा, लेकिन उनको आप कंप्लीटली एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं, कंप्लीटली ख़त्म नहीं कर सकते हैं उस इलाके से जो कि वहाँ पर रूल कर रहे हैं। यानी कि ये जो कंपनी थी वो काफ़ी सोच समझकर चल रही थी कि जिनके पास पावर था उस इलाके में जहां पर वो रूल कर रही थी, उन सभी को वो अपने तरफ करना चाहती थी, अपने साइड में करना चाहती थी और अपने साथ रखना चाहती थी। और इस चैप्टर में हम यही देखने वाले हैं कि ये जो काम है ये किस तरीके से किया गया। और हम ये देखेंगे कि जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसने देहाती इलाकों को यानी कंट्री साइड को किस तरीके से कोलोनाइज किया, वहां पर अपना कंट्रोल किस तरीके से स्थापित किया, रेवेन्यू रिसोर्सेज को किस तरीके से ऑर्गेनाइज किया देहाती इलाकों में, और लोगों के जो राइट्स हैं उसको किस तरीके से रीडिफाइन किया, और इसके साथ ही जो क्रॉप्स उसको ज़रूरत थी, यानी जो भी खेती वो करवाना चाहती थी उसको वो लोगों से कैसे करवाती थी, इस चीज़ को इस चैप्टर में इस पूरे सभी चीज़ों को हम देखने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पर इसमें सबसे पहला टॉपिक हमारे सामने आ जाता है और वो है रेवेन्यू फॉर द कंपनी. यानी जो कंपनी थी वो दीवान बनी थी तो किस लिए, पैसे के लिए, क्योंकि उसके पास पैसे आ रहे थे दीवान, दीवानी होने की वजह से। और देखिए जो कंपनी जो थी वो जब दीवान बन गई तो इसके बावजूद जो कंपनी थी वो खुद को एक ट्रेडर के रूप में देखती थी, वो इंडिया में खुद को रूलर के रूप में नहीं देख रही थी, वो समझ रही थी कि मुझे ट्रेडिंग करना है, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है। और इस वजह से जो कंपनी थी वो ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू इनकम चाहती थी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स आए ताकि जो टैक्स है उसका यूज़ हम कर सके अपने ट्रेड को बढ़ाने में। लेकिन इसके बावजूद टैक्स को बढ़ाना वो चाहती थी ईस्ट इंडिया कंपनी, लेकिन वो रेगुलर सिस्टम स्थापित नहीं करना चाहती थी टैक्स कलेक्शन का या फिर असेसमेंट का। यानी वो टैक्स कलेक्शन और पूरा जो प्रोसेस है उससे साइड रहना चाहती थी। वो चाहती थी कि किसी तरीके से मेरे पास पैसे आ जाएं, मैं उस पैसे का यूज करके ट्रेड करूं और ट्रेड से प्रॉफिट कमाऊं। ये बस कंपनी का मोटो था, ये बस कंपनी का मेन एजेंडा था। और जो कंपनी थी वो हमेशा ये कोशिश करते रहती थी कि जो रेवेन्यू है वो जितना हो सके उतना बढ़ाया जाए और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा फाइन कॉटन को खरीदा जाए, सिल्क क्लॉथ को खरीदा जाए और जितना सस्ता हो सके उतना सस्ता खरीदा जाए। और पाँच साल के अंदर जो वैल्यू था गुड्स का, यानी जो सामान यहाँ से कंपनी द्वारा खरीदे जा रहे थे बंगाल में, उसका वैल्यू दुगना हो गया। यानी मान लीजिए पहले सौ रुपये का सामान अगर बंगाल में खरीदती थी ईस्ट इंडिया कंपनी, तो पाँच साल के अंदर वो दो सौ का सामान खरीदने लगी। और 1865 से पहले जो कंपनी थी उसको इंडिया में सारे सामान गोल्ड और सिल्वर इंपोर्ट करके खरीदने होते थे, यानी वो बंगाल यानी वो ब्रिटेन से गोल्ड और सिल्वर को इंपोर्ट करती थी और इसी और गोल्ड और सिल्वर से वो पेमेंट यहाँ पर लोगों से करती थी जब वो सामान खरीदती थी। लेकिन जब उसके पास दीवानी राइट आ गया बंगाल का, तो जो रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा था उस रेवेन्यू से बंगाल में वो अपने गुड्स को खरीद सकती थी। यानी लोगों को पहले वो सोना दिया करती थी, चांदी दिया करती थी ब्रिटेन से लाकर, लेकिन अब वो यहीं से टैक्स कलेक्ट करती थी और यहीं से टैक्स कलेक्ट करके उसी पैसे से सामान खरीद लेती थी एक्सपोर्ट के लिए, ब्रिटेन भेजने के लिए। कंपनी के लिए यहाँ तक तो सब चीज़ ठीक हुआ, लेकिन आगे चलकर धीरे धीरे जो स्थिति थी बंगाल इकोनॉमी की वो काफ़ी ख़राब होने लगी और वहाँ पर काफ़ी क्राइसिस जैसी स्थिति हो गई, काफ़ी परेशानी वाली स्थिति हो गई, क्योंकि जो आर्टिसंस थे यानी जो बुनकर थे, जो कलाकार थे, वो विलेजेस छोड़ रहे थे, गाँवों को छोड़ रहे थे, क्योंकि उनको फोर्स किया जा रहा था कंपनी को सस्ते दामों पर सामान बेचने के लिए। और इसके अलावा साथ ही जो पेजेंट्स थे वो भी ड्यूज़ को देने नहीं पा रहे थे क्योंकि उनसे काफ़ी ज़्यादा डिमांड किया जा रहा था टैक्स। और इसके अलावा जो आर्टिसन प्रोडक्शन था वो भी काफ़ी डिक्लाइन हो रहा था, एग्रीकल्चरल जो कल्टीवेशन था वो भी एक तरीके से कोलैप्स की स्थिति में था। और इसके बाद जो 1770 आया, 1770 में जो फेमिन आया, जो सूखा आया, उसमें करीब 10 मिलियन लोगों की मौत हो गई बंगाल में, 10 मिलियन यानी कि 1 करोड़। और ये इतनी बड़ी संख्या है कि आप समझ सकते हैं कि जो बंगाल की आबादी थी उसका वन थर्ड हिस्सा खत्म हो चुका था, वो पूरी तरीके से वाइप आउट हो चुका था, वन थर्ड हिस्सा लोगों की मौत हो चुकी थी। इसके बाद नेक्स्ट हमारा इसी में टॉपिक आ जाता है, वो है the need to improve agriculture. तो ऊपर हमने देखा कि जो बंगाल में स्थिति थी वो काफ़ी ख़राब हो रही थी ईस्ट इंडिया कंपनी के रूल की वजह से। लोग एग्रीकल्चर नहीं करना चाहते थे, लोग जाकर आर्टिसन का काम नहीं करना चाहते थे, वो अपने घरों को, गाँवों को छोड़कर भाग रहे थे ताकि उनको किस, कोई भी ईस्ट इंडिया कंपनी या फिर किसी और द्वारा फोर्स ना किया जाए।
लेकिन यहाँ पर आगे बात आता है कि जब एग्रीकल्चर खत्म हो गया, आर्टिसन खत्म हो गया, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के पास टैक्स कहाँ से आएगा? तो इस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने टैक्स को बढ़ाने के लिए एग्रीकल्चर को इंप्रूव करने के बारे में प्लान किया। और देखिए यहाँ पर यही बात लिखा गया है कि अगर इकोनॉमी जो है वो काफ़ी बुरी स्थिति में रहेगी, यानी लोग जो है वो काम नहीं करेंगे, लोग लोग जो है वो खेती नहीं करेंगे, कोई प्रोडक्शन नहीं करेंगे, आर्टिसंस अगर कुछ कपड़े नहीं बुनेंगे, सिल्क नहीं बुनेंगे, तो फिर आखिर जो जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो सामान को खरीदेगी कहाँ से या फिर उसको टैक्स कहाँ से मिलेगा। और यहाँ पर यही बात लिखा गया कि इकोनॉमी अगर रून में होगी तो कंपनी के पास रेवेन्यू आए, इनकम आएगा कहाँ से। तो इसके बाद जो ज़्यादातर जो कंपनी के ऑफिशियल थे वो ये समझने लगे या फिर उनको ये लगने लगा कि जो लैंड है यानी जो खेती है उसमें इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है ताकि जो खेती है उसको इनकरेज किया जा सके और एग्रीकल्चर को इम्प्रूव किया जा सके, यानी जो एग्रीकल्चर है उसको इम्प्रूव किया जा सके ताकि जो कंपनी है उसका टैक्स भी बढ़े और इसके साथ ही जो जो लोग हैं वो भी प्रॉस्पेरस हों ताकि टैक्स वो ज़्यादा दे सके। और इसके बाद यहाँ पर बात आया कि आखिर ये जो पूरा प्रोसेस है वो किया कैसे जाए, यानी एग्रीकल्चर को इनकरेज कैसे किया जाए, ज़मीन में इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाए, ये पूरा काम किया कैसे जाए। तो दो डिकेड तक यानी करीब 20 सालों तक काफ़ी डिबेट चला, काफ़ी डिस्कशन हुआ ईस्ट इंडिया कंपनी में कि इस काम को कैसे किया जाए, किस तरीके से लोगों को प्रेरित किया जाए खेती करने के लिए और भी दूसरे काम करने के लिए। तो दो डिकेड तक यानी 20 सालों तक डिबेट करने के बाद जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उसने परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस किया 1793 में। और देखिए ये जो सेटलमेंट आया, ये जो सेटलमेंट था इसमें टर्म्स ऐसे थे कि जो राजा थे या फिर जो तालुकदार थे उनको जमींदार के रूप में रिकॉग्नाइज किया गया, यानी उनको जमींदार की हैसियत दी गई और उनको कहा गया कि आप रेंट कलेक्ट करें अपने इलाके के पेजेंट से और इसके बाद रेवेन्यू को, रेवेन्यू जो है वो कंपनी को प्रोवाइड करें। यानी जो जमींदार होगा वो अपने इलाके से टैक्स कलेक्ट करेगा और आगे चलकर वो कंपनी को वो टैक्स प्रोवाइड कर देगा। और जो अमाउंट पे किया जाएगा इन तालुकदार द्वारा यानी जमींदार द्वारा वो फिक्स कर दिया जाएगा। यानी अगर सौ रुपये फिक्स कर दिए जाते हैं तो सौ रुपये उसको अगले साल भी देने हैं, उसके अगले साल भी सौ रुपये देने हैं। तो इस तरीके से टैक्स को फिक्स कर दिया गया इनके लिए, यानी जमींदार के लिए टैक्स को फिक्स फिक्स कर दिया गया। और इसके बाद जो जमींदार है वो जाकर पेजेंट से और जो दूसरे लोग हैं एग्रीकल्चरिस्ट हैं उनसे जाकर टैक्स कलेक्ट करेगा और जितने पैसे बचेंगे वो जमींदार का प्रॉफिट होगा। और उस समय कंपनी द्वारा टैक्स को फिक्स परमानेंटली इसलिए किया गया था क्योंकि कंपनी द्वारा ये फील किया गया कि जो रेगुलर फ्लो है रेवेन्यू का वो इसकी वजह से कंपनी के पास बना हुआ रहेगा। यानी अगर कोई फैमिन भी आता है, कुछ भी होता है, तो कंपनी ने अगर सौ रुपये टैक्स फिक्स करके रखे हैं ज़मींदार के लिए तो उसको सौ रुपये मिलेंगे ही, सौ रुपये से उसको कम कभी नहीं होगा। और इसके साथ ही जो ज़मींदार है उसके पास अगर प्रॉफिट आता है तो वो ज़मीन में इन्वेस्ट भी करेगा और ज़मीन के जो प्रोडक्टिविटी है वो भी बढ़ेगा। और इस वजह से जो सभी लोग हैं वो खुश रहेंगे, कंपनी भी खुश रहेगी, किसान भी खुश रहेंगे और जो ज़मींदार है वो भी प्रॉफिट कमाकर खुश रहेंगे। और ऐसा इसलिए समझा गया क्योंकि जो रेवेन्यू है वो कंपनी द्वारा फिक्स कर दिया गया है, यानी सौ रुपये टैक्स है तो वो हमेशा सौ रुपये रहेंगे। और इस चीज़ की वजह से जो, जो ज़मींदार है वो अगर खेती को बढ़ाता है, खेती में इन्वेस्ट करता है, किसानों में इन्वेस्ट करता है, तो जो इन प्रोडक्शन के इंक्रीज की वजह से जो प्रॉफिट होगा वो ज़मींदार के पास जाएगा और इस तरीके से जो किसान है उसका खेती भी बढ़ जाएगा, ज़मींदार को प्रॉफिट भी हो जाएगा और कंपनी को अपना टैक्स भी मिल जाएगा। इस तरीके से कंपनी ने प्लान किया था कि इस पूरे प्रोसेस को चलाया जाए। लेकिन इसके बाद यहाँ पर आगे देखिए तो आगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक आ जाता है, वो है द प्रॉब्लम, यानी जो परमानेंट सेटलमेंट किया गया कंपनी द्वारा उसमें क्या प्रॉब्लम आई, इस चीज़ को यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो देखिए जो परमानेंट सेटलमेंट किया गया कंपनी द्वारा उसने काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट किया जिन इलाकों में इस सेटलमेंट को लॉन्च किया गया था। क्योंकि देखिए जो कंपनी ऑफिशियल जो थे उन्होंने तुरंत देखा कि जो ज़मींदार थे वो किसी भी तरीके से ज़मीन में इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, यानी उनको टैक्स मिल रहा है, वो प्रॉफिट कमा रहे हैं, उस पैसे को रख रहे हैं और किसी तरीके से ज़मीन या फिर खेती के इम्प्रूवमेंट में इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं। और जो रेवेन्यू फिक्स किया गया है वो भी इतना ज़्यादा है कि जो ज़मींदार हैं वो टैक्स चुकाने में सक्षम नहीं है, यानी उनके पास इतना टैक्स कलेक्ट ही नहीं होने पा रहा है कि वो ज़मींदार जो है वो उस टैक्स को भरने पाए सरकार के सामने, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के सामने। और इसके साथ ही कोई भी अगर फेल हो जाता था रेवेन्यू देने में, यानी टैक्स को चुकाने में कंपनी को, तो उसकी ज़मींदारी को छीन ली जाती थी, ज़मींदारी को हटा ली जाती थी। और इसकी, और इसी तरीके से बहुत ज़्यादा, बहुत सारी संख्या में जो ज़मींदारी थी उसको नीलाम कर दिया गया ऑक्शन में कंपनी द्वारा, यानी जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा उसको किसी इलाके की ज़मींदारी दे दी जाएगी। और जब फर्स्ट नाइनटीन सेंचुरी का फर्स्ट डिकेड आया तो जो सिचुएशन था वो काफ़ी बदल गया और जो प्राइसेस थे मार्केट में सामान के काफ़ी राई राइज कर गए और जो कल्टीवेशन था वो धीरे धीरे एक्सपेंड होने लगा। और इसकी वजह से जो ज़मींदार थे उनके इनकम में तो इंक्रीज़ हुआ, लेकिन इसकी वजह से कंपनी के इनकम में किसी भी तरीके का इंक्रीज़ नहीं हुआ, क्योंकि कंपनी ने पहले से टैक्स को फिक्स करके रखा था और कहा था कि हम टैक्स को इंक्रीज़ नहीं करेंगे। और जो कंपनी थी वो इस चीज़ से काफ़ी परेशान होने लगी, उसको लगने लगा कि हमको टैक्स को है, टैक्स को इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। और इसके बाद देखिए इस चीज़ के, इस कंडीशन के बाद भी, यानी टैक्स जो है वो काफ़ी बढ़ रहा है, ज़मींदार को काफ़ी प्रॉफिट हो रहा है। ज़मींदारी में प्रॉफिट बढ़ने के बावजूद भी जो ज़मींदार थे वो किसी भी तरीके से लैंड के इम्प्रूवमेंट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए इंटरेस्टेड नहीं थे। और उसका रीज़न ये था कि बहुत सारे जो ज़मींदार थे वो अपनी ज़मींदारी को लूज़ कर चुके थे जो सेटलमेंट का शुरुआती साल था उसमें ही। लेकिन इसके बाद जो दूसरे ज़मींदार अभी तक बचे हुए थे वो ये देख रहे थे कि हमारी ज़मींदारी जो है वो कभी भी जा सकती है, कभी भी हमारा जो ज़मींदारी है उसको छीन लिया जा सकता है कंपनी द्वारा। और इस वजह से उनको लगता था कि अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारा इन्वेस्टमेंट जो है हो सकता है बेकार हो जाए, क्योंकि इस साल अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट ईयर हमें हमारी ज़मींदारी को छीन ली जाए।
और इस वजह से जो ज़मींदार थे वो किसी भी तरीके से इन्वेस्टमेंट करने से बच रहे थे और वो चाह रहे थे कि ज़्यादा से ज़्यादा लैंड को रेंट पर दिया जाए लोगों को खेती करने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा रेंट को कलेक्ट किया जाए, टैक्स को कलेक्ट किया जाए, और वो किसी भी तरीके से लैंड को इम्प्रूव करने के, करने में इंटरेस्टेड नहीं थे। तो देखिए, हमने तो देख लिया कि ज़मींदार की क्या परेशानी थी, ज़मींदार को क्या प्रॉब्लम्स थे, लेकिन अगर हम विलेजेस की बात करें, गांवों की बात करें, तो वहाँ पर जो कल्टीवेटर्स थे वो इस सिस्टम को काफ़ी ख़राब महसूस कर रहे थे, काफ़ी परेशान थे वो, वो इस पूरे सिस्टम से, क्योंकि जो रेंट उन्हें चुकाना पड़ रहा था ज़मींदार को वो काफ़ी हाई था और उसका जो राइट था लैंड पर वो भी इनसिक्योर था, यानी ज़मींदार उससे ज़मीन कभी भी छीन सकता था, ज़मींदार उससे लैंड कभी भी ले सकता था। और रेंट को चुकाने के लिए उसको कई बार लोन भी लेना पड़ता था मनी लेंडर के लिए, और अगर वो इस चीज़ को चुकाने में फ़ेल हो जाता था, रेंट को चुकाने में फ़ेल हो जाता था या फिर मनी लेंडर के पैसे को चुकाने में फ़ेल हो जाता था, तो उससे उसकी ज़मीन को छीन ली जाती थी और उस, आ, आ, उसको बेदखल कर दिया जाता था जहां पर वो कई दशकों से रह रहा है, कई जनरेशन से रह रहा है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक है अ न्यू सिस्टम is.